हेलो क्लास सेवन्थ, कैसे हैं आप लोग? इससे पहले वाली वीडियो में हमने chapter acid bases and salt finish किया है, ओके? उस चैप्टर से related exercise and question answers भी हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। कुछ और उसी चैप्टर से related exercise and question answers हम फिर करेंगे। तो आज हम नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं बायो का, जो कि सेवेंथ क्लास का फर्स्ट चैप्टर है, Nutrition in plants. ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हम लोग बात करते हैं Nutrition in plants. तो सिक्स्थ क्लास में आपने लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए क्या-क्या फूड चाहिए होते हैं इसके बारे में पढ़ा होगा, ठीक है ना? ओके, तो हम ये सीख चुके हैं कि carbohydrates, proteins, fats, vitamins, minerals, ये सभी फूड के कंपोनेंट्स हैं। ओके, इनको हम क्या बोलते हैं? इन कंपोनेंट्स को हम बोलते हैं न्यूट्रिएंट्स, जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। ओके, तो यदि हम ये बोलें कि वाटर न्यूट्रिएंट्स, तो carbohydrates, proteins, fats, vitamins, minerals are components of food and necessary for our body, these are nutrients. Okay, अब हम बात करेंगे कि जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, ओके, उन सबको खाने की ज़रूरत पड़ती है। Okay, plants can synthesis food for themselves but animals including humans can not. ये आपको पता ही है कि प्लांट्स अपना खाना स्वयं बनाते हैं, लेकिन एनिमल्स, जिसमें हम लोग भी शामिल हैं, ह्यूमन बीइंग्स, ये अपना खाना स्वयं नहीं बनाते। वे कैसे प्राप्त करते हैं? या तो प्लांट से या फिर एनिमल से। ओके, बात समझ में आई? ह्यूमन बीइंग्स या एनिमल्स अपना खाना कहाँ से प्राप्त करते हैं? प्लांट्स और एनिमल से। ओके, तो हम ये कह सकते हैं कि human and animals are directly और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन प्लांट्स, कि ह्यूमंस और एनिमल्स डायरेक्टली इनडायरेक्टली प्लांट्स पर डिपेंड रहते हैं। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे mode of nutrition in plants, कि प्लांट्स में न्यूट्रिशन का मोड क्या है, किस तरीके से होता है। ओके, तो plants are only organisms that can prepare food for themselves by using water, carbon dioxide and minerals. Plants ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो अपना खाना वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड और मिनरल से बनाती हैं, इनका यूज़ करके बनाती हैं। ओके, तो हम ये कह सकते हैं कि उनके आसपास जो रॉ मटेरियल्स है, ठीक है, जैसे वाटर, कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड, इन सब का यूज़ करके वो अपना खाना बनाते हैं। ठीक है, the nutrients enable living organism to build their body. अच्छा, अब ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं इनसे क्या होता है, ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी को बनाते हैं, उनकी ग्रोथ में काम करते हैं, और यदि उनकी बॉडी का कोई पार्ट डैमेज होता है तो उसको रिपेयर करने में हेल्प करते हैं, एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं। ओके, मीन्स लाइफ प्रोसेस की जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उन सब में न्यूट्रिएंट्स बहुत हेल्प करते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि what is, what are the functions of nutrients, तो आप लिख सकते हो कि build their bodies, to grow, to repair damage parts of their bodies and provide the energy to carry out life process. Okay, हम ये बोल सकते हैं nutrition is mode of taking food by an organism and its utilization by the body. Okay, चलिए अब मोड की बात करें तो the mode of nutrition in which organisms makes their makes food themselves from simpler substances is called autotrophic. Okay, तो प्लांट्स का, अ, जो या मोड ऑफ Nutrition है, ठीक है, जिसमें कि वो अपना खाना स्वयं बनाते हैं सिंपल सब्सटेंसेस से, वो ऑटोट्रॉफिक मोड कहलाता है। ऑटो मीन्स सेल्फ और ट्रोफोज, ट्रोफोज मीन्स नरिशमेंट। ओके, तो ऑटोट्रॉफिक का मतलब हो गया कि वो अपना खाना स्वयं बनाते हैं, ठीक है, अपने आप बनाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि प्लांट्स आर ऑटोट्रॉप्स, ये इंपॉर्टेंट है। प्लांट्स कैसे हैं? ऑटोट्रॉप्स हैं। बट एनिमल्स की यदि हम बात करें तो animals and more, more other organisms take in food prepared by plants, लेकिन बाकी के जैसे एनिमल्स हैं और भी ऑर्गेनिजम्स हैं, वो जो खाना, अ, ऑब्टेन करते हैं वो प्लांट्स के द्वारा बनाया हुआ ऑब्टेन करते हैं, इसलिए वो क्या कहलाते हैं? Heterotrophs. Heteros means other. Okay, तो प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स ऑटोट्रॉप्स हैं, बाकी के अदर ऑर्गेनिजम्स और हेटेरोट्रॉप्स। ओके, चलिए अब हम ये बोल सकते हैं कि, या आप, आप ऐसे समझ लें कि now we may ask where the food factories of plants are located. तो प्लांट्स की फूड फैक्ट्री होती कहाँ है? Whether food is made in all parts of plants और ओनली इन सर्टेन पार्ट्स। क्या जो खाना बनता है वो प्लांट्स के सभी पार्ट्स में बनता है या सिर्फ कुछ ही पार्ट्स में बनता है, और वो रॉ मटेरियल कैसे अपनी सराउंडिंग से प्राप्त करते हैं और किस तरीके से जो खाना बनता है वो पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट होता है। इन कुछ क्वेश्चंस का जो आंसर्स है के जो आंसर्स हैं वो हम जानने की कोशिश करेंगे। ओके, तो चलिए हम क्या पढ़ेंगे, photosynthesis, food making process in plants. Actually आप ये समझ लें कि फूड मेकिंग जो प्रोसेस होता है प्लांट्स में, that is called photosynthesis. Okay, okay. <clears throat> तो Photosynthesis में देखिए, leaves are the food factories of plants. Leaves जो होती हैं प्लांट्स की वो फूड फैक्ट्रीज होती हैं, मीन्स जो फूड बनता है वो <clears throat> इन्हीं लीव्स में बनता है। Therefore all the raw materials must reach the leaf. इसलिए जितना भी रॉ मटेरियल है वो सब कहाँ पहुँचता है, लीफ में। Water and minerals present in the soil are absorbed by the roots and transport to the leaves. जो वाटर और मिनरल्स है, आपने देखा होगा कि प्लांट्स में हम पानी कहाँ देते हैं, उनकी जड़ों में देते हैं, उनकी रूट्स में देते हैं, क्योंकि वहीं से जो, आ, सॉइल के अंदर से वाटर और मिनरल्स को रूट्स एब्जॉर्ब करती हैं और उन्हें लीव्स में पहुंचाती हैं। ओके, तो वाटर और मिनरल, मिनरल्स तो इस तरीके से लीव्स में पहुँचते हैं रूट्स के जरिए, ठीक है, सॉइल से। यदि हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो carbon dioxide from air is taken. Air में क्या होती है, सी ओ टू होती है, तो उसे, अ, <clears throat> through tiny pores present on the surface of the leaves. Actually leaves के सरफेस पर छोटे-छोटे पोर्स होते हैं जिनको हम स्टेम, स्टोमेटा बोलते हैं। These pores are surrounded by guard cells, और इन जो वो छोटे-छोटे पोर्स हैं उनके चारों, उनके दोनों तरफ गार्ड सेल्स होती हैं या गार्ड सेल्स उनको प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं। ठीक है, इन पोर्स को हम क्या बोलते हैं, स्टोमेटा। क्या बोलते हैं, स्टोमेटा। ठीक है, देखिए किस तरीके का स्टोमेटा दिखेगा, ये ये है, ठीक है ना, स्टोमेटा। अभी हम यहाँ आएँगे तब इसके बारे में और डिटेल में बताएँगे, ठीक है। चलिए, तो आपको समझ में आ गया, आया होगा कि स्टोमेटा छोटे छोटे पोर्स होते हैं जो लीव्स में होती हैं। एक्चुअली ये भी आप आ, समझ लीजिए, यहाँ नहीं लिखा हुआ है बट मैं समझा दूँ आपको कि जो ब्रॉड लीव्स होती हैं उनके तो आ, जो नीचे वाला सरफेस होता है वहाँ पोर्स होते हैं या जो स्टोमेटा होते हैं, लेकिन जो नैरो लीव्स होती हैं उनमें दोनों तरफ होते हैं, ठीक है। और बहुत सारे प्लांट्स ऐसे भी हैं जिनके स्टेम पे भी पोर्स होते हैं या स्टोमेटा होते हैं, ओके। चलिए, ऊपर एक यहाँ ये टॉपिक दिया हुआ है सेल्स, इसके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं कि you have seen that buildings are made of bricks. हमने देखा होगा कि हमारे आसपास की जो बिल्डिंग्स हैं या हमारे घर हैं वो ब्रिक्स से बनती हैं। ऐसे ही लिविंग ऑर्गेनिजम्स की जो बॉडी है वो भी छोटे छोटे यूनिट सेल से मिलकर बनी होती है। सेल्स को हम माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं क्योंकि ये बहुत छोटी होती हैं, ओके। कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो एक सेल से या एक सेल से बने होते हैं, ठीक है। कुछ बहुत सारी सेलों से मिलकर, सेल से मिलकर बने होते हैं। और ये जो सेल्स हैं ये एक आउटर बाउंड्री जिसको हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं उससे कवर्ड रहती हैं या उसकी बाउंड्री बना लेती हैं, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन के, सेल मेम्ब्रेन उसकी बाउंड्री बना लेती है सेल की। तो ज़्यादातर सेल्स हैं वो डिस्टिंक्ट दूर दूर होती हैं, मतलब एक दूसरे से अलग होती हैं और centrally located spherical structure called nucleus. अच्छा, इसके अलावा सेल के ठीक सेंटर में एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर होती है जिसे हम न्यूक्लियस कहते हैं, ठीक है। Nucleus is surrounded by jelly like substances called cytoplasm. और न्यूक्लियस चारों तरफ से एक जेली लाइक सब्सटेंस से ढका होता है या सराउंडेड रहता है, उसे साइटोप्लाज्म कहते हैं। आप ये डायग्राम देख रहे हो, इस डायग्राम में देखें ये सेल हैं और बीच में आपको ये दिख रहे हैं ये ये ये, ठीक है, ये क्या है, न्यूक्लियस है। और इनके अंदर क्या भरा हुआ है, साइटोप्लाज्म भरा हुआ है। और ये जो बाउंड्री आपको दिख रही है, जैसे ये बाउंड्री है ये इधर, ठीक है, ये सेल मेम्ब्रेन है, ओके। तो ये आपके, आपको सेल के बारे में आ, जानने को भी मिल गया कि सेल्स क्या होती हैं और किस तरीके से उनके अंदर न्यूक्लियस लोकेटेड होता है, ओके। चलिए अब हम बात करेंगे तो when water and minerals are transported to the leaves by the vessels which can like pipe through the roots, the stems, the branches and the leaves. Actually क्या होता है कि लीव्स, प्लांट्स के लीव्स में, रूट्स में, स्टेम्स में, इनमें पाइप लाइक स्ट्रक्चर होती हैं, वेसल्स, जिन्हें वेसल्स बोलते हैं, और वो वाटर मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करते हैं, ठीक है। They form a continuous path और passage for the nutrients to reach the leaf. और ये एक कंटिन्यूस रास्ता बनाते हैं कि जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो लीफ तक पहुँच सके। इनको हम वेसल्स कहते हैं, ठीक है। इनके बारे में आप कहाँ पे और ज़्यादा सीखोगे, transport of material in plants in chapter eleven, eleven chapter में और ज़्यादा इसके बारे में हम आपको बताएँगे, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं जो लीव्स हैं इनमें ग्रीन पिगमेंट भी होता है जिसे हम क्लोरोफिल बोलते हैं। आपको समझ में आ गया कि सी ओ टू, वाटर और मिनरल्स किस तरीके से लीव्स में पहुंचती हैं। अब हम लीव्स की बात करेंगे। लीव्स में ग्रीन पिगमेंट होता है जिसे क्लोरोफिल कहते हैं। ये क्या करता है, ये एनर्जी सनलाइट, सन की जो लाइट है या एनर्जी है उसे कैप्चर करने की कोशिश करता है, हेल्प, हेल्प, हेल्प करने में हेल्प करता है, ठीक है ना। मीन्स जो क्लोरोफिल है वो सनलाइट को या एनर्जी को कैप्चर करने में हेल्प करता है, ठीक है। और यही एनर्जी है ये फूड बनाने में काम आती है। और वो फूड किससे बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, ठीक है। इसका मतलब carbon dioxide gas, water, chlorophyll, इन सबसे मिलके और प्लांट्स में फूड बनता है। और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, Photosynthesis. और ये हमेशा सनलाइट की प्रेजेंस में ही होता है। इसलिए हम ये भी कह सकते हैं या ऐसे समझ सकते हो कि दिन के टाइम में ही Photosynthesis का प्रोसेस होता है, क्योंकि सनलाइट भी दिन में ही मिलती है, क्योंकि फोटो मीन्स लाइट और सिंथेसिस मीन्स टू कंबाइन या बनाना, ठीक है। So we find the chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water are necessary to carry out the process of photosynthesis. तो हमें समझ में आ गया कि Photosynthesis के लिए chlorophyll, sunlight, CO2, carbon dioxide, water ये जरूरी हैं। Okay, it is unique process on the earth. ये अर्थ पे यूनिक प्रोसेस है। The solar energy is captured by the leaves and store on the in the plant in the form of food. जो सोलर एनर्जी है वो उसे लीव्स कैप्चर करती है और प्लांट्स में फूड को स्टोर करने का काम करती है। The sun is the ultimate source of energy for all organisms. इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो सन है वो सभी एनर्जी का अल्टीमेट सोर्स है। ओके, चलिए तो यहाँ से आगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इसको आप रीड करेंगे चैप्टर को, बार-बार वीडियो पॉज करके देखेंगे, नोट्स बनाएंगे। Okay, thank you.